गुड मॉर्णिंग डियर यह जन सत्ता संपाद किये का डिक्टेशन है समय शुरू हो रही है थोड़ी दिर में स्टार्ट भाजपा से अलग होने के बाद सिव सेना सत्ता के लोब में जिस तरह राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी और कॉंग्रेस से मिलकर सरकार बनाने की राह पर बढ़ चली है उससे अफसरवादी राजनीती का एक और सरमनाग उधारन ही पेस होने जा रहा है वैसे तो देश में कोई भी ऐसा डल नहीं जो अफसरवादी राजनीती से अच्छूता हो लेकिन जो सिव सेना कर रही है वह राजनीतिक निरलजता की प्रकास्टा है हिंदूत्य की राजनीती का दम भरने और कॉंग्रेस एवं राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी को सदयव कोशने वाली सिव सेना यही सावित कर रही है कि वह सत्ता के लिए किसी भी हद तक गीर सकती है वह ऐसे समय अपनी रीती नीती को धत्ता बता कर कॉंग्रेस और राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी को गले लगाने जा रही है जब आयोध्या फैसला आने के बाद देश उन दलों को अस्मरन कर रहा है जो राम मंदिर निर्मान की मांग का समर्थन और विरोध किया करते थे यह हत्प्रव करता है कि सिवसेना आयध्या मामले में कॉंग्रेस और राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी के रवये को इतनी आसानी से भूलना पसंद कर रही है सिवसेना अपने सत्ता लोब में खुद को बाला साहब ठाकरे की विरासत से ही अलग नहीं कर रही है उस कॉंग्रेस के समच नत्मस तक भी हो रही है जिसके विरोध से ही उसका जन्म हुआ था निसंदे सिवसेना को सत्ता तो मिल जाएगी लेकिन क्या उसके नेता खुद से और साथ ही अपने परतिवद समर्थ को से आँख मिला पाएंगे क्या उसकी राजनीती में नीती के लिए कोई अस्थान नहीं क्या अब वो कस्मीर से अनुछेद 370 हटाने के साथ साथ समान नागरिक संहिता और ऐसे ही अन्य मसलों पर वही सब कुछ कहा करेगी जो कॉंग्रेस और राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी कहती आ रही है सिव सेना इस आदहार पर राष्टिये जनतांत्रिक गठ बंधन से अलग हुई क्योंकि भाजपा ने बारी बारी से दोनों दलों के नेताओं को मुख मंत्री बनाने की उसकी मांग नहीं मानी लेकिन उसे असपस्ट करना चाहिए कि आखिर ऐसी कोई सहमती बनी ही कब थी सवाल यह भी है कि क्या धाई-धाई साल तक दोनों दलों के नेताओं की ओर से मुख मंत्री पद संभालना एक दूसरे के प्रती भरोसे का परिचायक होता एक दूसरे के प्रती अविश्वास से भरा यह फार्मूला तो नाकामी की ही कहानी लिखता यह समझ आता है कि सिव सेना इसे से कुंठित है कि वह भाजपा के मुकाबले कमजोर हो गई है लेकिन क्या इसका उपाय धूर भिरोधी दलों की गोद में बैठना हो सकता है कि सिव सेना अनभव हिन आदित ठाकरे को मुख मंत्री बनाने पर क्यों आमदा है वैसे तो सिव सेना परिवारवाद की राजनीती का ही पोशन कर रही है लेकिन अब तो वह लोक लाज त्याक कर घोर वन्सवादी दल बन रही है